चलो बच्चों, सभी लोग हाथ जोड़कर प्रार्थना करो। इतनी शक्ति हमें दे न दाता, मन का विश्वास कमज़ोर होना।
इतनी शक्ति हमें दे न दाता, मन का विश्वास कमज़ोर होना।
हम चले नेक रास्ते पे हमसे,
हम चले नेक रास्ते पे हमसे।
भूल कर भी कोई भूल होना,
भूल कर भी कोई भूल होना।
चलो बच्चों, अब अपनी अपनी किताबें खोलो और पढ़ाई शुरू करो।
मैडम जी।
हाँ बोलिए भैया।
मैडम जी, मैं ICDS News की तरफ़ से आया हूँ। बस थोड़ा आपसे आंगनवाड़ी केंद्र के बारे में बातें करनी थी, आपका इंटरव्यू लेना था, अगर आपके पास टाइम हो तो बता दीजिए।
अरे भैया क्या बताएँ, और क्या होगा बताने से, बस लोग इसी तरह आते हैं, पूछ लेते हैं और पूछ कर चले जाते हैं, कुछ होता है नहीं, तो क्या मतलब होगा।
नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे चैनल ICDS News का मुख्य उद्देश्य यह है कि हम आंगनवाड़ी और आशा बहनों की जो भी समस्याएं हैं वो विभाग के उच्च अधिकारियों तक पहुंचाना चाहते हैं। हमें पता है कि आंगनवाड़ी और आशा बहनें कितना काम करती हैं और उन्हें कितना कम मानदेय दिया जाता है।
हाँ भैया, ये तो सही है। पूछिए, आप क्या पूछना चाहते हैं?
बताइए कि आपको आपके विभाग के द्वारा क्या क्या मूलभूत सुविधाएं दी गई हैं।
भैया, इस समय तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है। पहले तो केंद्र में विभाग के द्वारा काफ़ी सामान मिल जाता था, जिससे हम जो हमारे यहाँ जो बच्चे पढ़ने आते हैं उनके मानसिक विकास में हम काफ़ी ज़्यादा योगदान दे पाते थे उन सारी चीज़ों से। लेकिन अब वो सभी चीज़ें हमें नहीं दी जाती हैं, जिससे बच्चों का मानसिक विकास रुक गया है और उनको समझाने में काफ़ी दिक्कतों का हमें सामना करना पड़ जाता है।
हाँ, ये बात तो बिल्कुल सही है। इस समय आंगनवाड़ी केंद्रों की स्थिति बहुत ही ज़्यादा दयनीय है।
हाँ भैया।
आप अपनी मांगों को लेकर आंगनवाड़ी बहनों की तरफ से योगी जी से क्या कहना चाहेंगी?
मैं एक गीत के माध्यम से योगी जी से कहना चाहूँगी कि बढ़ा दो वेतन आज, नहीं तो सुन लो योगी जी, नहीं तो सुन लो मोदी जी, नहीं तो सुन लो मोदी जी, नहीं तो सुन लो योगी जी। जाएगी अब तेरी तो ये पूरी सरकार, जाएगी अब तेरी तो ये पूरी सरकार। अभी से ज्ञान दे दो ईश्वर ये सरकार को आज। मोदी जी वेतन व बढ़ा दो, योगी जी वेतन व बढ़ा दो। स्वर्ग से सुंदर सपनों से बढ़कर है आंगनबाड़ी बहना, तुम्हारी योजना रुक जाएगी, सुन लो ओ सरकार। वेतनवा आज बढ़ा दो, मोदी जी आज बढ़ा दो।
बहुत बढ़िया, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। हम वीडियो देखने वाले अपने सभी भाई और बहनों से कहना चाहेंगे कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अच्छा ये बताइए कि उत्तर प्रदेश और बिहार में हमारी आंगनवाड़ी बहनों का मानदेय बहुत कम है तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं?
भैया, हमारी उत्तर प्रदेश और बिहार की जो आंगनवाड़ी बहनें हैं, वो मर रही हैं। ना तो वो बेचारी नौकरी कर पा रही हैं सही से, ना ही वो नौकरी छोड़ पा रही हैं। भैया, बाकी के राज्यों में आंगनवाड़ी का मानदेय उत्तर प्रदेश और बिहार से कहीं अधिक है। हमारे उत्तर प्रदेश और बिहार में आंगनवाड़ी बहनों को साढ़े पाँच हज़ार रुपए दिया जाता है। इन साढ़े पाँच हज़ार रुपयों से हम क्या क्या करें? इतने ही पैसों में हमें विभाग के रजिस्टर लेना पड़ता है और इतने ही पैसों में हम खुद का किराया लगाकर जो अधिकारी लोग मीटिंग रखते हैं, वहाँ भी हम जाते हैं और इन्हीं पैसों से हमें अपना घर खर्च भी चलाना पड़ता है। अब आप खुद ही बताइए भैया कि साढ़े पाँच हज़ार रुपए में हम क्या क्या करें? हमें बहुत ही दिक्कत होती है। और कभी कभी तो भैया ऐसा होता है कि तीन तीन चार चार महीने का हमें मानदेय मिलता ही नहीं है। तो ऐसे में हम लोग कैसे गुजारा करते हैं, ये तो सिर्फ़ हम ही जानते हैं।
हाँ ये बात तो आप बिल्कुल सही बोल रही हैं। विभाग आंगनवाड़ी बहनों से काम तो ले लेता है, लेकिन मानदेय का भुगतान समय से नहीं करता है।
हाँ भैया।
यहाँ उत्तर प्रदेश में तो ठीक ही है, लेकिन बिहार में पिछले साल जो नई आंगनवाड़ी नियुक्त की गई हैं, उनका भुगतान आज तक नहीं किया गया है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं?
भैया, विभाग के अधिकारियों को ये बात सोचनी चाहिए कि इनके भी घर परिवार हैं, आंगनवाड़ी बहनें भी सुबह से काम करती हैं। अगर हम इनको समय पर मानदेय नहीं देंगे तो ये बेचारी अपने घर कैसे चलाएँगी?
हाँ आप सही कह रही हैं। उत्तर प्रदेश और बिहार में आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की स्थिति बहुत ही ज़्यादा दयनीय है। अभी कुछ दिनों पहले मध्य प्रदेश सरकार ने आंगनवाड़ी बहनों का मानदेय ग्यारह हज़ार पाँच सौ कर दिया है। इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं?
हाँ भैया, अन्य राज्यों की सरकारें तो आंगनवाड़ी बहनों के हितों में ध्यान दे रही हैं। लेकिन हमारे यहाँ की जो सरकारें होती हैं, जब चुनाव आते हैं तब बड़े बड़े वादे करते हैं कि हम आपका मानदेय इतना कर देंगे, हम आपका मानदेय उतना कर देंगे, लेकिन जब मानदेय बढ़ाने की बारी आती है तो ये लोग चुप्पी साध कर बैठ जाते हैं और जो हमारी मांगे हैं उन पर कभी भी विचार नहीं किया जाता है।
आपकी क्या मांगे हैं?
हमारी मांगे हैं कि आंगनवाड़ी सेविका का मानदेय इक्कीस हज़ार हो और सहायिका का मानदेय ग्यारह हज़ार हो और हमें राज्य स्थायी कर्मचारी नियुक्त किया जाए।
हमने सुना है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता जो बासठ साल के ऊपर की उम्र की हो गई हैं तो उनको बिना नोटिस दिए बाहर किया जा रहा है। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहती हैं?
भैया, ये सरासर हमारी आंगनवाड़ी बहनों के साथ गलत हो रहा है, क्योंकि वो आंगनवाड़ी बहनें जो अपनी पूरी ज़िंदगी विभाग की सेवा करती हैं और उसके बाद भी उनको बिना बिना नोटिस के ही बाहर कर दिया जाता है तो ये उनके साथ बहुत ही गलत हो रहा है।
हाँ ये तो विभाग के द्वारा गलत किया जा रहा है आंगनवाड़ी बहनों के साथ। आप हमारी आंगनवाड़ी बहनों की तरफ़ से मोदी जी को कोई संदेश देना चाहती हैं?
पाँच हजार रुपया में कैसन घर चलाई, महंगाई बढ़ल ना। पाँच हजार रुपया में कैसन घर चलाई, महंगाई बढ़न ला। बहिनी कितना करी है कमाई, महंगाई बढ़न ला। महंग भैने दाल चावल, महंग भैने धनिया। महंग भैने दाल चावल, महंग भैने धनिया। कैसे समझाई मोदी सुनत नइखे बनिया। कैसे समझाई मोदी सुनत नइखे बनिया। पाँच हजार रुपया में, पाँच हजार रुपया में कैसन घर चलाई, महंगाई बढ़न ला।
बहुत बढ़िया, हम आपकी आवाज़ को मोदी जी तक ज़रूर पहुंचाएंगे। और यह वीडियो देखने वाले हम अपने सभी भाई और बहनों से कहना चाहेंगे कि अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए, बहुत बढ़िया, हम कोशिश करेंगे कि आपकी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे ताकि आपकी जो भी मांगे हैं वो पूरी हो जाएं। और हम उम्मीद भी करते हैं कि सरकार आपकी जो भी मांगे हैं उनको पूरी करें।
हाँ भैया, अगर ऐसा हो तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि हमें बहुत ही ज़्यादा तकलीफों का सामना करना पड़ता है। आप ही लोग हैं भैया जो हमारी तकलीफों को सरकार तक पहुंचाते हैं, वरना हमारी तो कोई सुनता ही नहीं है कि हम लोगों को क्या दिक्कत है, क्या समस्याएं हैं। मैं आपके ICDS News के वीडियो अब रोज देखा करूंगी, क्योंकि उसमें सारी खबरें हैं ना, वो रियलिटी की आती हैं, सही सही आती हैं, सब लोगों की समस्याओं के बारे में आती हैं, तो इसलिए मैं आपका चैनल रोज देखा करूंगी। और लोगों से ये, यह गुजारिश भी करूंगी कि मतलब ICDS News का चैनल रोज देखा करें, क्योंकि ICDS News चैनल है जो वो हमारी सभी समस्याओं को सरकार तक पहुंचाता है और हमारी मदद भी करता है। मैं आपके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर रही हूँ और अपनी बहनों से भी उम्मीद करती हूँ कि वो भी ICDS News चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करेंगी।
चलिए, मैं फिर उम्मीद करता हूं कि सरकार आपकी समस्याओं का समाधान करेगी और हम अपने चैनल ICDS News के माध्यम से आपकी समस्याओं को सरकार तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। और आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।